हलो मेरे प्याबच्चों स्वागत है आप सभी का M.K. Sir इंस्पिरेशन के एक और बहतर वीडियो में So my dear student आजके इस वीडियो में हम chemistry के most important topic का postmodern करने वाले हैं आजके इस वीडियो में रजगुलों हम सीखेंगे कि ओष्ट वाल्ड विधी द्वारा नाइट्रिक अमल कैसे बनाते हैं बहुत simple topic है और हाँ इसकी एक खास बात ये है बच्चों कि हर साल board exam में पूछा जाता है और वो भी पूरे 5 नंबर में तो 5 नंबर की बात है चलिए हम इसको बहुत ही अच्छी तरह से सीख लेते हैं दिखी बच्चों सबसे चाहता जो भी और द्योगिक निर्माण की विधिया होती है चाहे वो हैबर विधिद्वारा मोनिया हो या फिर बच्चों अगर हम बात करें डीकन विधिद्वारा क्लोरीन या फिर ओस्ट वाल्ड विधिद्वारा नाइट्रिक एसिड इन सब में सबसे जादा जो जरूरी है वो है चित्र अगर आपने रसगुलों इसी को सीख लिया तो समझ लिजिए चुटकियों में आप इस पूरी विधि को लिख सकते हैं ती देखिए अब इसमें करते क्या है बच्चों ओस्ट वाल्ड विधि द्वारा नाइट्रिक एसिड बनाने के लिए इसमें जो एक बच्चों ये व और शोशन कच ठीक ना चलिए इसको सीखेंगे सबसे पहले हमारी जो विधि है वो क्या कहते है उसको देख लेते हैं ठीक ना देखें बच्चों विधि में क्या है सबसे पहले आपको विधि में समझना है कि ओस्ट वाल्ड विधि में होता क्या है बच्चों कि इस विधि बनाती है और यहां जल से किरिया करके نाइट्रिक अमल बनाता है ठेक है ना ध्यान से समझना तीन democr pH में रियक्शन है क्या कह रहा है हम लिखेंगे क्या कह रहा है कि इस विधी में ammonia तो ammonsix बनाता है आकशी क्रिक होकर आक्सी करिक बोले तो बच्चों O2 ठीक है ना? आक्सीजन से किरिया करेके N क्या बनाता है? नाइट्रिक आक्साइड यनि ये बनाता है NO नाइट्रिक आक्साइड ठीक है ना बच्चों? और साथ में अगर H2O है तो भाई सहाब इसमें जल भी निकलेगा लेकिन बच्चों ये Reaction Balance नहीं है इसको अपने Balance कर लेते हैं तो इसको क्या करते हैं? ध्यान से समझना एक काम करते हैं जैसे इसको हम 2 लगाएंगे 2 लगाएंगे ये काम नहीं होगा 4 लगा लेते हैं तो यह है बच्चों यहां से 4 लगाएंगे चार नाइट्रोजन हो गया, चार लगा दीजी, तो चार नाइट्रोजन बराबर, अब चार तियाई, बारा हैड्रोजन हो गया, तो यहाँ पर छे लगा दिया आपने, अब आक्सीजन काउंट कर लेते हैं बच्चों, छे इधार आक्सीजन, चार यहाँ, तो यहाँ पर कित किलियर हो जाएगा नाइट्रिक आकसाइड पहले यही कहा कि अमोनिया गैस किसे वायों से आक्षी किरिद भाई यह वायू है आक्षी किरिद होकर नाइट्रिक आकसाइड बना रहा बच्चों और जो जो बोले तो यही अब जो नाइट्रिक आकसाइड बनता है यह क्या करता इसको भी अपन बैलेंस कर लेते हैं तो क्या हो जाएक बच्चों ध्यान से समझना इसमें हम बैलेंस अगर हम करेंगे देखिए दो एक तीन आक्सीजन है दो यहां है तो नहीं होगा काम एक दो लगाएके चेक कर लिजिए दो नाइट्रोजन हो गया तो दो लगा दीजिए दो दुना चार चार आक्सीजन हो गया तो दो आक्सीजन यहां दो यहां बराबर यह बच्चों एन ओट्व बन गया है ना इतना बात समझ में आ गया ठीक ना यहीं इतनी चीज़े किलियर होगी बच्चों अब देखिए और यह जल से किरिया करके यहनी अब रस गुल्लो ये बना नाइट्रोजन डाई आकसाइड क्या बन गया ये कि नाइट्रोजन ठीक नाइट्रोजन डाई आकसाइड ये बन गया ठीक आकसाइड अब ये क्या करेगा बच्चों ये किरिया करेगा जल से हमने पहले ही बताया कि ये रियक्षन तीन इस्टिप में होती है ये बच नाइट्रिक एसीड यह नी ऐच एन ओ ठीच ना नाइट्रिक एसीड बनेगा साथ में अहां नाइट्रोजन यहां पर ऐसा करते हैं तो भाई यहां पर देखिए दो लगाते हैं दो एक तीन नाइट्रोजन तो तीन लगा दीजिए तो तीन दूनी छे आकसीजन होगे बच्चों तीन दूनी छे आकसीजन छे एक साथ तीन दूनी छे एक साथ तो हो गया यह बन गया नाइट्रिक नाइट्रि तो बच्चो में यही है और यही चीज इसमें किया जाता है अब इसमें कैसे करते हैं यह दिरूना सबसे ज़्यादा जरूरी इतना है अगर इतना आप नहीं लिखेंगे तो मान के चलिए अगर 5 नमबर का है भले आपने खेगर बना लिया बच्चों लेकिन आपके 3 नमबर तक कट जाएंगे इसकी वज़ा से मेन तो कहानी यही है ना मेन तो बच्चों यही है जो क्या गहरा है फिर से समझ लीजिए इसमें अमोनिया गैस वायू से तो अमोनिया गैस एनस्थिरी अमोनिया है अमोनिया गैस बच्चों किस से वायू से किरिया करके क्या बना रहा है न जल से किरिया करके यनि जो नाइटोजन डायाकसाइड बच्चों ये जब जल से किरिया करेगा तो यही बनाता है नाइट्रिक एसीड अब कहानी आती है कि हम विधी में क्या लिखेंगे अब हम लिखेंगे बच्चों क्या लिखेंगे विधी देखिए यहां पर हम विधी त देखना चाहते हैं देख सकते हैं देखिए अब क्या लिखेंगे इसमें वही आपको थोड़ा समझना है ठीक है न चलिए देखिए क्या करते हैं बच्चों सबसे पहले ये आपको दिख रहा होगा सबसे पहले क्या करते हैं कि अमोनिया और वायू ठीक है न अमोनिया और वा आयो के मिसरन को एक अनुपात 9 के अनुपात में ले करके बच्चों क्या करते हैं इसे उत्प्रेरक कच्च में परवाहिद करते हैं उत्प्रेरक कच्च में होता क्या है उत्प्रेरक कच्च में यहां पर प्लेटिनम की जाली दिछी होती है जिसका तापमान होता है बच्चो 650-800 एन्हीं high temperature होता है platinum की जाली का और यही यह जो platinum की जाली है रिश्गुलों ये क्या करता है उत्प्रेरक का ये जो PT है यहाँ पर लिख देंगे जो platinum की जाली है ये एक उत्प्रेरक की तरह कारि करता है यानि अभिक्रिया के इदर को ये बढ़ा देगी अब बच्चों यहां से क्या बनेगा यहां से देखिए बना क्या इसमें NO बना अभी हमने बताया ना पहले रियक्षन होगा NO यानि इस वाले कच्छ में NO बना ठीक है ना तो यहां पर लिखेंगे कि जब अमोनिया और वायू के मिसरन को एक अनुपात NO के अनुपात में ले करके उत्परियरक कच्छ में प्रवाहिद करते हैं ठीक है ना और यहां पर प्लेटिनम की जाली विशी होती है और इसका तापमान 650 से 800 अंशल्सियस तक होता है तो यहां पर क्या होता है यहां नाइट्रिक आकसाइड बनता है फिर बच्चों नाइट्रिक आकसाइड को आकसी कारक अस्तंभ में प्रवाहिद किया जाता है यनि इसको भेजते हैं आकसी कारक अस्तंभ में और यहाँ पर नाइट्रिक जो आकसाइड होता है फिर से आकसी करित हो करके दूसरे स्टेप में देखिए यानि तीन कालम है इसलिए तीन रियक्षन है समझ में आ रहा है तो इसमें क्या होता है वो जो नाइट्रिक आकसाइड होता है फिर से आकसी करित हो करके क्या बनाता है NO2 यनि बनाता है nitrogen dioxide अब इसमें जो nitrogen dioxide बनता है इसे परवाहित किया जाता है अवो शोशन अस्तंभ में इसे फिर जब अवो शोशन अस्तंभ में परवाहित करते हैं बच्चों तो वहाँ पर उपर से देखिए जल की मात्रा यनि गिराते रहते हैं फिर जब जल किरिया करता है रसगुलों NO2 से है ना यनि नाइड्रोजन डायाकसाइड से जब जल किरिया कर लेता है यहां पर क्वार्टर के पत्थर बिछे होते हैं और यहां पर उपर से नीचे नीचे जल रिस करके आता है तो जब जल किरिया करेगा nitrogen dioxide से तो बन जायेगा क्या nitric acid HNO3 ठीक ना nitric acid बन जायेगा और ये बच्चों यहाँ पर layer में और तो इस तरह से बच्चों आपका बन जाता है nitric acid है न आसान बहुत आसान है सब से पहले क्या करते हैं फिर से सुन लीजिए एकदम पूरा दिमाग में घुश जाएगा कॉंसेप्ट की सबसे पहले आमोनिया और वायू के मिस्तरां को एक अनुपात नौ के अनुपात में लेकर के उत्परियरक कच में प्रवाहिद करते हैं जहां पर प्लेटिनम की जाली बिछी होती है और इसका टमप्रेचर मतलब 650 से 800 अंसिलसियस तक होता है और यहां पर फिर क्या है प्लेटिनम की उपस्थिती में यह जब किरिया होती है बच्चों नाइट्रिक आकसाइड बनता है फिर इसे आकसी कारा कस्तंब में भेजते हैं और यहां पर क्या हो फिर से आकसी क्रित होकर के यह नाइट्रोजन डाइआकसाइड बनाता है और जब नाइट्रोजन डाइआकसाइड को फिर से देखे यहां पर तीर है ना फिर से इसे भेजा दाता है और शोशन कच्च में तो यहां पर उपर से जल गिरता रहता है जिससे कहवचों जो nitrogen dioxide है वो जल से किरिया करके क्या बना देता है आपका nitric acid तो ये रहे पूरी विधी चलिए अब देख लेते हैं कि इसमें जो भी chemical reaction होते हैं क्योंकि दो reaction पूछता है पूछेगा कि भाई ये अमोनिया कि ये nitric acid निर्मार के उस्टवाल विधी लिखिये और दो इसके good लिखिये ठीक है ना उपियों भी पूछ लेता है तो चलिए पहले इसको screenshot आप कर लिजिए चलिए अब इसमें देख लेते हैं बच्चों की जो reaction पूछी जाती है ठेकना ये निक गुड में अब देखिये इसमें गया है दो लिखना है बस maximum दो लिखना है आपको वहाँ पर दो पूछा भी जाता है क्यों क्योंकि भाई एक तो figure बनाना है दूसरा इतना पूरा आप आपको लिखना है ये किस सिध्धान पर कारी करता है कैसे क्या बनता है एक तो विधी लिखना है और उसके साथ ही साथ बच्चों आपको लिखना पड़ता है पूरा गुड उपियोग तो पांच नमबर है इसके चक्र में बहुत सारे question छूट जाते हैं इसलिए क्यों उतन प्रबल आकसी कारक गुड यहां एक प्रबल आकसी कारक होता है और यह क्या करता है बच्चों यह आकसी क्रित हो करके नवजात आकसीजन बनाता है इसको कहते हैं नवजात आकसीजन ठीक है नवजात आकसीजन का निर्मार करता है बच्चों तो यह आकसी कारक गुड है नाइड्रोजन सलफाइट से किरिया करके ये सलफर का एक आवचेप देखे जब तीर नीचे होता है तो कोई आवचेप बनता है ठीक ना क्या लिख रहे हैं सलफर का बच्चों ये आवचेप बनाता है यह नि ये कुछ पदार्थ ठोस के रूप में इकठा हो जाता है और जल और साथ में नाइट्रोजन डाइयाकसाइड गैस बनती है तो ये रहें दोनों इसके केमिकल रियक्षन ठीक ना इसके राशायनिक गुड ठीक अब उसके बाद बच्चों उपियोग में अगर हम बात करें तो रस्कुलनों इसका उपियोग क्या होता है बहुत सारी उपिय ठीक है ना और शदी के निर्माड में ठीक और अमल राज क्या होता है जब नाइट्रीक एसीड किरिया करता है किसे एक सील तो दोनों का मिस्ट्रों जो होता है बच्चों उसी को अपन बोलते हैं अमल राज या एकक्वा रेजिया ठीक हना तो अमल राज बनाने में इत्र बनाने में और शदी बनाने में तो ये रह बच्चों इसका उप्योग तो इस तरह से रस्गुल्णों आप अगर लिखेंगे तो आपके पांच नंबर बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे तो चलिए इसको स्क्रीन सॉट कर लीजिए एक बार पूरा ठीक ना तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही इसी तरह बच्चों हम बाकी के टॉपिक भी एक दो दिन में पांच नंबर वाला करवा देंगे ठेकना बाकी अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और नय है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिज झाल